हाय फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों को पता है कि बहुत जल्द ही Diwali आने वाली है, तो सभी लोगों को एडवांस में हैप्पी Diwali. तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से Diwali का status वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो इस वीडियो को बनाकर आप कहीं भी अपलोड करते हो तो आपकी वायरल होने की चांस बढ़ सकती है। तो फ्रेंड, वीडियो बनाने के लिए हमें दो एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, एक का नाम है पिक्सल लैब और दूसरे का नाम है kinemaster. तो ये दोनों ऐप आपको प्ले स्टोर पर इजिली से मिल जाएंगे, आप वहां पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पर हम अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको नीचे की साइड में चार नंबर वाले बॉक्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर आपको आ जाना है कलर में। कलर में आने के बाद यहाँ पर आपको ब्लैक कलर सेलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ से आपको ओके कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर आपको न्यू टेक्स्ट पर डबल टैप करना है। डबल टैप करने के बाद यहाँ से आपको कुछ इस प्रकार से सेलेक्ट करना है। Then इसे आपको डिलीट कर देना है और यहाँ पर आपको Diwali टाइप कर लेना है कुछ इस प्रकार से, देख सकते हो फ्रेंड। Diwali टाइप करने के बाद यहाँ से आपको ओके कर देना है एंड यहाँ से आपको डन कर देना है। उसके बाद यहाँ से हम ओके कर देंगे और इसकी साइज़ को थोड़ा सा जूम करेंगे। जूम करने के बाद यहाँ पर आपको इस साइड में दाहिने साइड में आपको ये पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे फ़ॉन्ट में। तो फ़ॉन्ट में आने के बाद यहाँ पर आप जो फ़ॉन्ट रखना चाहते हो उसे आप यहाँ पर रख सकते हो। तो मैं सिंपली इस वाले फ़ॉन्ट को सिलेक्ट करूँगा। Then यहाँ से आपको ओके कर देना है एंड यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। जूम करने के बाद लाना है हमें कुछ इस प्रकार से इसे ऐसे करके सेट कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम ऊपर के साइड में प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें टेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम न्यू टेक्स्ट पर डबल टैप करेंगे। डबल टैप करने के बाद यहाँ पर इसे हमें कुछ इस प्रकार से डिलीट कर देना है और इसे यहाँ पर हमें कमिंग सून लिख लेना है। तो फ्रेंड कमिंग सून टाइप करने के बाद यहाँ से आपको डन कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको ओके कर देना है एंड यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें थोड़ा सा जूम करना है एंड लाना है यहाँ पर हमें नीचे के साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ए बी फॉन्ट में आएंगे। फॉन्ट में आने के बाद इसका स्टाइल जो आप रखना चाहते हो उसे आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो सिंपली मैं इस वाले स्टाइल को यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा, देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ से आपको ओके कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम Diwali वाले टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और इसकी साइज़ को हम थोड़ा सा और जूम कर लेंगे कुछ इस प्रकार से और लाना है हमें कुछ इस प्रकार से सेट करना है। कमिंग सून को सिलेक्ट करेंगे, थोड़ा सा इसकी भी साइज़ को बढ़ाएंगे एंड यहाँ पर लाना है नीचे के साइड में इसे अच्छे से सेट कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें दोबारा से प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें न्यू टेक्स्ट पर डबल टैप करना है और इसे हमें डिलीट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पर आपको दिया टाइप कर लेना है कुछ इस प्रकार से। तो आपके सामने दिया का इमोजी आ जाएगा। तो इसे आपको यहाँ पर तीन बार सिलेक्ट कर लेना है उसके बाद यहाँ से आपको डन करना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा जूम करना है और यहाँ पर लाना है हमें ऊपर के साइड में इसे अच्छे से ऐसे करके आपको सेट कर देना है। एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड इसमें अपना एक लीफ का पीएनजी ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है एंड यहाँ से आपको अपने लीफ को सिलेक्ट कर लेना है। तो इसका डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने लीफ को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड में ओके पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर इसकी साइज़ को छोटा करेंगे कुछ इस प्रकार से और इसे हमें ऐसे करके यहाँ पर रोटेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। और लाना है यहाँ पर हमें नीचे के साइड में, यहाँ पर Diwali के कोने वाले आई वाले साइड में ऐसे करके सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ पर हमें इस राउंड वाले बॉक्स पर क्लिक करना है और इसे हमें कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से इसे रोटेट करना है। अब रोटेट करने के बाद लाना है हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ऊपर वाले साइड में इसे अच्छे से सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से आपको अच्छे से सेट कर देना है एंड यहाँ पर स्क्रीन पर एक बार टैप कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर आपको चार नंबर वाले स्क्वायर बॉक्स को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रांसपेरेंट सेलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस आइकन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको सेव एज इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट में आना है। तो डिफ़ॉल्ट में आपको यहाँ पर अल्ट्रा सेलेक्ट कर लेना है और ऊपर के साइड में आपका पीएनजी तो सेलेक्ट ही है। उसके बाद यहाँ पर सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है और आपका फोटो सेव हो जाएगा। अब यहाँ से हम बैक आते हैं और अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप रेशियो अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं नौ पॉइंट सोलह वाले रेशियो को सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ से आपको क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स इसमें अपना बैकग्राउंड इमेज ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर आपको इमेज वाले सेक्शन में जाना है एंड यहाँ से आपको ब्लैक कलर के बैकग्राउंड का सिलेक्शन कर लेना है और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें कुछ इस प्रकार से बड़ा कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर हमें स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें मीडिया में जाना है। अपने टेक्स्ट को ऐड कर लेते हैं। जिस टेक्स्ट को अभी अभी हमने पिक्सल लैब में बनाया था तो उसी वाले टेक्स्ट को यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको इसकी ड्यूरेशन को यहाँ पर हमें वीडियो के एंड तक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है और लाना हमें कुछ इस प्रकार से ऐसे करके यहाँ पर सेंटर में सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमें क्लिक करके इसकी स्क्रीन को फुल स्क्रीन में कर लेना है एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स में अपना एक इफेक्ट ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने इफेक्ट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने भी फोटोज़ और वीडियोज़ का यूज़ करूंगा उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने इफेक्ट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे की साइड में आना है। तो यहाँ पर हम नीचे के साइड में आ जाएंगे ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद इसे हमें यहाँ पर स्क्रीन कर देना है।
एंड यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको इसकी साइज़ को ज़्यादा जूम कर लेना है और लाना है यहाँ पर हमें नीचे के साइड में इसे ऐसे करके यहाँ पर सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट में आना है। तो आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो। आप यहाँ पर ह्यू को घटा बढ़ाकर आप जैसा कलर रखना चाहते हो वैसा आप रख सकते हो। तो फिलहाल मैं कलर इसका चेंज नहीं करूँगा, कुछ इस प्रकार से ही रहने दूंगा। एंड यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको इन एनिमेशन में आना है। उसके बाद यहाँ से आपको एक एनिमेशन को दे देना है। तो यहाँ पर आपको वाइप राइट वाले को कुछ इस प्रकार से दे देना है। एंड इसे यहाँ पर हमें 0.5 पे कर देना है। आप चाहो तो 1 पर भी रहने दे सकते हो। एंड यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें Diwali वाले टेक्स्ट को दोबारा से सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से आना है। देख सकते हो फ्रेंड, थोड़ा सा आपको आगे आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैंची पर जाना है और इसे हमें ट्रिम लेफ्ट करके ऐसे करके कट कर देना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा कुछ इस प्रकार से एनिमेशन बनकर तैयार हो चुका है। अब फ्रेंड यहाँ पर आपको वीडियो को कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आपको 2 सेकंड के आसपास आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, लेयर में जाना है। लेयर में जाने के बाद यहाँ से आपको मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने एक वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें आ जाना है ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर हमें इसे स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हम थोड़ा सा आगे की साइड में जाएंगे तो इससे थोड़ा सा ऐसे करके जूम करना है और लाना हमें कुछ इस प्रकार से इसे अच्छे से एडजस्ट कर देना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे और यहाँ पर स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड्स अपना एक पार्टिकल वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने पार्टिकल वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग में आना है और यहाँ पर इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें ऊपर के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम स्प्लिट स्क्रीन में आएंगे और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। तो फ्रेंड हमारा वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।